आजाद समाज पार्टी व A I M I am के कार्यकर्ताओं में भिड़ंत। सूचना मिलते ही एस एस पी पहुंचे मौके पर। दोनों प्रत्याशियों ने लगाए एक दूसरे पर हमला करने का आरोप। नगर कोतवाली क्षेत्र के कसाई बाड़े की है घटना। नारे लगाने को लेकर दोनों पक्ष आ गए आमने सामने, हुई कार्यकर्ताओं में झड़प। सूचना मिलते ही डी एम एस एस पी मय फोर्स पहुंचे मौके पर, जहां एक तरफ A I M I am के प्रत्याशी दिलशाद अहमद ने आजाद समाज पार्टी के कार्यकर्ताओं पर जान से मारने का लगाया आरोप। कहा, असपा के कार्यकर्ताओं ने घेराबंदी कर की हाथापाई, कपड़े फाड़े, जान से मारने की की गई कोशिश, मौके से पैदल भागकर बचाई अपनी जान। वहीं दूसरी तरफ आजाद समाज पार्टी के प्रत्याशी हाजी आमीन ने बताया, असपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री चंद्रशेखर की गाड़ी के आगे अचानक बस लाकर कुछ अज्ञात लोगों ने की चंद्रशेखर पर फायरिंग। दोनों पक्षों ने दी तहरीर, पुलिस जुटी है जांच में। एस एस पी बुलंदशहर श्री संतोष कुमार सिंह ने बताया, प्रथम दृष्टि में दोनों पक्षों के कार्यकर्ताओं के बीच झड़प के बात आ रही है सामने। नहीं हुई है फायरिंग की कोई भी पुष्टि। हर पहलू की बारीकी से कराई जाएंगी जांच। अति शीघ्र निष्पक्ष जांच कराकर की जाएगी अग्रिम वैधानिक कार्रवाई।
असल में हम कसाई बाड़े वाला जो रोड है ना, वहाँ से अपने कन्वेंस करते हुए जा रहे थे। दस बीस लोग थे हम सारे कार्यकर्ता, और वहाँ गाड़ियों का बहुत काफिला था। हमें पता नहीं था कि यहाँ पर कुछ और पार्टी के लोग भी दावत है, वहाँ रावण की वहाँ दावत थी शायद। जब हम करीब पहुँचे तो काफिला बीच में एक बेलेरो लगा दी, हम कट के निकल गए, हमने जानते कोई बात नहीं है। जब हम वहाँ मस्जिद पे पहुँचे हैं तो उन लोगों ने तालियां बजानी शुरू करी। मुझे लोगों ने मेरे कार्यकर्ता स्टेज पर ले लिया। स्टेज पर आने के बाद में लोगों का नारा आया कि इसे मार दो आज, गंदी गंदी गालियाँ बकी। हमारे लोग पीछे था, मेरे भाई हैं निसार अहमद, उनके ऊपर कुर्सी फेंक के मारी। उनका एक भाई है रईस अहमद नाम है उसका, तो यामीन प्रत्याशी का भाई है, बदमाश रह चुका है, अभी भी बदमाश है। एक जोजो नाम का बदमाश है, कसाई वाले में रहता है। उन्होंने कहा इसको आज मार ही दो, लेकिन उन्होंने जब मारने की बात की तो हमारे कार्यकर्ताओं ने हमें घेर लिया। पीछे से हमारे एक आगे कुछ ऐसा लगा, कुछ किसी ने लगा रखा है, हमारे कार्यकर्ताओं ने हाथ मारा और हमारे उन्होंने लात मारी। फिर हम नीचे उतर के वहाँ से नीचे को उतरे तो हमारे एक लात मतलब नाले में जाके पड़े। फिर उन्होंने पकड़ कर हम पर वार करना चाहा, लेकिन हम कपड़े पड़ा छोड़ के निकल कर आ गए।
हमारे प्रत्याशी हाजी यामीन जी और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष एडवोकेट चंद्रशेखर आज़ाद जी कसाई बाड़े में एक साथी के यहाँ चाय नाश्ते पर गए थे। उसके बाद जैसे ही वहाँ से चंद्रशेखर आज़ाद जी का काफिला निकलता है, अचानक से उनके काफिले के सामने एक बस लगा दी जाती है और उनकी गाड़ी इस कदर फंस जाती है कि दोनों तरफ की खिड़कियां लॉक हो जाती हैं और अचानक से वहाँ पंद्रह बीस लोग आकर जो है आ, कुछ इस प्रकार की नारेबाजी करते हैं जो बिल्कुल ही विरोधी है और अचानक से आकर वहां हमला कर देते हैं। हमारे जितने भी कार्यकर्ता हैं वहां बहुत ही सूझबूझ से एडवोकेट चंद्रशेखर आज़ाद जी को गाड़ी से निकाल सुरक्षित तरीके से गाड़ी को गाड़ी से निकाल कर बाहर लाते हैं और सुरक्षित स्थान पर लेकर जाते हैं। लेकिन देखिए, बहुत ही प्री प्लान मामला है, बस लगाना और वहाँ फिर कम से कम बीस पच्चीस लोगों की भीड़ आना और भीड़ में आकर वहाँ फायरिंग करना, ये कहीं ना कहीं सोची समझी साजिश है।
ये कतिपय समाचार चैनलों पर आज़ाद समाज पार्टी के चंद्रशेखर आज़ाद पर हमले की बात और फायरिंग की बात चलाई जा रही है, जो किसी भी तरह से अभी तक पुष्टिकारक नहीं है। हाँ, ये है कि आज आज़ाद समाज पार्टी के प्रत्याशी हाजी यामीन और एम I am के प्रत्याशी दिलशाद, ये दोनों लोग चुनाव प्रचार में रुकन सराय कोतवाली नगर बुलंदशहर में गए थे, जहां इनके कार्यकर्ताओं के बीच में आपस में गाली गलौज की सूचना थी। जैसे ही सूचना मिली तत्काल मौके पर पुलिस पहुंच गई, दोनों पक्ष वहां से हट गए थे। फिलहाल दोनों पक्षों से बात की जा रही है, अगर कोई तहरीर देते हैं तो तदनुसार अभियोग पंजीकृत कर वैधानिक कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। लेकिन जहां तक हमले की बात है, अब तक इस संबंध में कोई पुष्टिकारक बात जानकारी में नहीं आई है।
बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट।